हेलो, मैं वंशिका अग्रवाल आप सभी प्यारे प्यारे दीदी और भैया लोगों को अपने यूट्यूब के चैनल मेरे पिताजी की पाठशाला में एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज मेरे पापा आप सभी दीदी और भैया लोगों को मोशन इन स्ट्रेट लाइन में nth second में चली गई दूरी के न्यूमेरिकल्स करवाएंगे। तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और अपनी बुक से इसके न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस कीजिएगा। अब मैं अपने पापा को बुलाती हूँ। पापा जी आइए और दीदी और भैया लोगों को पढ़ाइए।
Thank you बेटा, एक बार फिर से मेरे को अपने यूट्यूब के चैनल पे बुलाने के लिए। और मैं अपने सभी प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स का जो मेरा यूट्यूब का चैनल, मेरी बेटी का यूट्यूब का चैनल देख रहे हैं, मेरे पिताश्री की पाठशाला, मैं उस पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मेरी बेटी ने आपसे कहा कि आज मैं पढ़ाऊंगा आपको मोशन इन स्ट्रेट लाइन में nth second में चली गई दूरी के बारे में। चलिए तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो आप यहीं रहेंगी कि हमारे साथ ही रहेंगी? है? नहीं, ठीक है, कभी कभी तुम भी पढ़ा दिया करो, है? चैनल तो बना दिया, पढ़ा भी दिया करो, है? चलिए खैर कोई बात नहीं। तो बच्चों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो है इक्वेशन ऑफ मोशन के कुछ सवाल लगवाए थे। इक्वेशन ऑफ मोशन में एक हमारा इक्वेशन आता है, वो होता है nth second में चली गई दूरी, यानी कि distance distance travelled travelled by a particle और body particle in nth second. ठीक है, मैंने इसका वीडियो अलग से बनाने का डिसीजन इसलिए लिया क्योंकि ये बेचारा जो है ना सबसे आखिरी में आता है, छूट जाता है, इस पे कोई ध्यान नहीं देता। लेकिन एक बात बताऊं, सवाल इस पे भी आ जाते हैं और थोड़ा सा जब प्रैक्टिस नहीं होती है तो करने में दिक्कत करते हैं, इसलिए मैंने बता दिया। तो एस nth second में चली गई दूरी को हम डिनोट करते हैं एस एन से, और इसका जो फार्मूला होता है होता है वो होता है, गलत लिख गया मैं, देखिए, वो होता है u plus a by two into two n minus one. ये फार्मूला होता है। सबसे पहले तो फार्मूला नोट कर लीजिए। मैं सही बात बताऊं, इसके सवाल इतने कम करवाए जाते हैं और कम किए थे मैंने कि मुझे फार्मूला याद करने में बड़ा टाइम लगा था, मैं भूल जाता था बार बार जब स्टूडेंट था तो, लेकिन इसके सवाल आ जाते हैं। तो क्या होता है बच्चों कि यदि हमने जो है ये nth, जैसे मान लीजिए कोई बॉडी चलती है, वो दस सेकंड तक ट्रेवल करी, उसके बाद रुक गई, ठीक है, उसके साथ एक्सेलरेशन है, एक इनिशियल वेलोसिटी है और वो कुछ दूरी तक चलती है। इस टाइप की कंडीशन जो आपको पहले पिछले वीडियो में बता चुका हूं वो सारी, या आपके स्कूलों में भी जो बताया जा रहा होगा वो सारी है। लेकिन मान लीजिए कोई बॉडी दस सेकंड तक चलती है, दस सेकंड तक वो ट्रेवल करती रही। अब उससे पूछा गया कि सेवेंथ सेकंड में सेवेंथ सेकंड में कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया उसने। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन जो इसमें आते हैं वही मैं कराने जा रहा हूं। और जो है इसके न्यूमेरिकल्स बहुत कम ही लोग करवाते हैं और लोग स्टूडेंट भी बहुत कम करते हैं, इसलिए दिक्कत हो जाती है। मैं नहीं चाहता कि आपको दिक्कत हो, इसलिए मैं इसके क्वेश्चन सीधे स्टार्ट करवा देता हूं। ठीक है, तो आइए सबसे पहले इसका क्वेश्चन, इसका एक ही फॉर्मूला है, कंसेप्ट इसका वही है जो आपने पहले कर रखा है सारा का सारा। हम आते हैं सीधे सीधे इस पे क्वेश्चन पे। हाँ तो बच्चों देखिए, मैं आपको nवें सेकंड का आज पहला क्वेश्चन करवाने जा रहा हूं। पहला क्वेश्चन क्या है वो नोट कर लीजिए। ए बॉडी ट्रेवल्स, देखिए ऐसे है, ए बॉडी ये ट्रेवल कर रही है, तो ट्रेवल कर रही है तो ट्रेवल करते करते क्या करती है, ये जो है तीस तीसरे सेकंड में, थर्ड सेकंड में ये क्या, ये इसका जो डिस्टेंस ट्रेवल करती है वो फोर मीटर करती है। और पांचवें सेकंड में, फिफ्थ सेकंड में ये चलती है हमारी बारह मीटर, ये दे रखा है। तो क्वेश्चन ये है कि पांचवा सेकंड कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट थ्री सेकंड में, next three second after after completing five second how much distance body travelled. ठीक है, अब क्वेश्चन को समझ लीजिए। क्वेश्चन में देखिए ये दे रखा है कि एक बॉडी चल रही थी, बॉडी चल रही थी हमारी, और वो थर्ड सेकंड में फोर मीटर करती है, फोर्थ सेकंड में बारह मीटर करती है। तो पांच सेकंड कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट थ्री सेकंड में वो कितना दूरी चलेगी, ये हमारा क्वेश्चन है। ठीक है, अब देखिए इसको करना कैसे है, करना क्या है। देखिए इसमें ना तो हमको इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है ना एक्सेलरेशन दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको एज्यूम कर लेंगे कि इनिशियल वेलोसिटी इसकी u है और एक्सेलरेशन a है। ठीक है, अब फार्मूला लगाते हैं इसमें nth second वाला, क्योंकि हमको दे रखा है। तो nth second का फार्मूला क्या है, S N is equal to A plus, sorry फिर मैं गलत लिख दिया, nth second का फार्मूला क्या है, S N is equal to U plus A by two two N minus one. अब इसको पहले थर्ड सेकंड के लिए लगाते हैं। तो देखिए थर्ड सेकंड के लिए जब हम इसको लगाएंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, एस थ्री हम इसको लिख लें, S three U A by two और two into three minus one, ये आ गया। तो एस थ्री हमारा कितना दे रखा है, ये हमने देखा four metre, U plus A by two और ये आ जाएगा हमारा फाइव। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जरा आठ बराबर two U plus five A, इसको हम इक्वेशन डाल देते हैं एक।
ठीक, अब दूसरी कंडीशन में इसको लगाते हैं। दूसरी कंडीशन में क्या होता है, यही फार्मूला फिर से लगाएंगे, तो इस बार फिफ्थ सेकंड के लिए तो एस फाइव लिख लेते हैं, u plus a by two into two n minus one, यानी कि two into five minus one. अब यदि इसको कैलकुलेट कर रहे हैं तो एस फाइव हमारा कितना दे रखा है, बारह मीटर हमें दे रखा है, ये हो गया u, ठीक है, u है और प्लस ए बाई टू और ये हमारा आ रहा है नाइन। तो इसको कैलकुलेट करें तो ये आ रहा है ट्वेंटी फोर बराबर two u plus nine a, ये हमारा आ गया इक्वेशन नंबर टू। तो यहां से हम क्या करेंगे, u और a की वैल्यू निकालेंगे। U और a की वैल्यू निकालने के लिए क्या हम क्या करते हैं, इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन हम सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। तो इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन हमने सब्सट्रैक्ट कर दिया, तो देखिए इक्वेशन टू हमारा क्या है, twenty four is equal to two u plus nine a, और यहां पे ये आ रहा हमारा eight two u plus five a. अब देखिए ये हो गया, दोनों इक्वेशन को आप देख लीजिए यहां से, वही हमने लिखा है, इसको सब्सट्रैक्ट कर रहा हूं तो इस तरीके से आ रहा है, कट रहा है इसे, और ये आ गया सोलह बराबर फोर ए। ए की वैल्यू यहाँ पे आ रही है four metre per second square. ठीक है, अब ये हमारा ए की वैल्यू आ गई, इस ए की वैल्यू को हम यहां लिख देते हैं four metre per second square. अब देखिए हमको क्या करना है, u की वैल्यू निकालनी है, तो u की वैल्यू हम इसमें फर्स्ट वाले इक्वेशन में रख देते हैं। तो फर्स्ट वाला इक्वेशन क्या है हमारा, फर्स्ट वाला इक्वेशन है two u plus five a is equal to eight. ठीक है, a की वैल्यू हम रख रहे हैं तो two u plus five into four बराबर एट, यानी कि two u is equal to eight minus twenty, और एट माइनस ट्वेंटी हमारा आ गया twelve. Two u is equal to, तो u is equal to हमारा कितना आ रहा, minus six metre per second. Velocity आ गई, यूनिट जरूर लिखेंगे, ध्यान रखिएगा। तो हमारी वेलोसिटी आ गई है minus six metre per second, इसको हमने इस तरीके से यहां से नोट कर लिया। ठीक है, अब देखिए हमको करना क्या है, हमको निकालना है कि पांच सेकंड कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट थ्री सेकंड यानी आठ सेकंड तक वो बॉडी कितनी ट्रेवल करती है। तो अब देखिए यहाँ पे कहानी बदल जाएगी। यहाँ के nth second से तो हमको u और a मिल गया, लेकिन अब इसके बाद nth second वाला फार्मूला नहीं लगेगा। फार्मूला हमारा जो लगेगा वो लगेगा distance travel in complete journey वाला जो फार्मूला है वो भी मैं लिख के आपको दिखाता हूं। एक फार्मूला हमने पढ़ा था s बराबर ut plus half a t square. ठीक है, ये वाला फार्मूला यहां पे अप्लाई होगा, किस तरीके से होगा वो देखिए। आठवें सेकंड तक हम पहले निकालते हैं दूरी कितनी तय होगी, तो u हमारा है माइनस सिक्स और t हमारा हो गया आठ plus one by two into a हमारा आया है फोर और ये है आठ इंटू आठ, तो ये कट गया तो माइनस फोर्टी एट ये आ गया, और इसको काटेंगे तो दो हो गया, आठ दूनी चौस आठ अठाई चौसठ, एक सौ अट्ठाईस ये हो गया। तो इसको जब हम सॉल्व कर रहे हैं तो हमारी टोटल डिस्टेंस आ रही है ये अस्सी मीटर, यानी कि आठ सेकंड तक ये वाली बॉडी इस स्पीड से, इस एक्सेलरेशन से चलेगी तो आठ सेकंड आठ सेकंड तक ये हमारी डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी अस्सी मीटर। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, तीसरे सेकंड पांचवें सेकंड का है तो पांचवें सेकंड का हम निकाल लेते हैं। S five is equal to U T plus half A T square. तो देखिए क्या है, एस फाइव हमारा है ये, एस फाइव हो गया हमारा ये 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 एस फाइव निकालना है सॉरी, और यू हमारा कितना देखा minus four into five plus one by two, A की वैल्यू आई है फोर और ये आया है फाइव, है ना, ये आया फाइव इंटू फाइव, तो ये गया हमारा कट। तो इस तरीके से आया माइनस ट्वेंटी प्लस माइनस, हाँ ये आया है, सॉरी ये गलत लिख दिया मैं, ये माइनस फोर नहीं माइनस सिक्स है, ये देखिए ये हमारा माइनस सिक्स है, वो यू यू की वैल्यू रखी है, तो ये हमारा आ गया तीस। ठीक है, ये आ गया माइनस थर्टी और ये आ रहा है पचास। ठीक है, तो ये आ गया ट्वेंटी मीटर, यानी पांच सेकंड तक ये बॉडी ट्वेंटी मीटर टोटल चलेगी और आठ सेकंड तक ये चलेगी हमारा अस्सी मीटर। तो अब ये सेटिस्फाई है कि next three second after completing the five second how much distance body will travel. तो यहां पे क्या होगा, हम इसमें से घटा देंगे, तो ये आएगा एस आठ माइनस एस फाइव, जो कि आ रहा है हमारा अस्सी माइनस बीस। ठीक है, अस्सी माइनस बीस, अस्सी माइनस बीस, देखिए ये आया था अस्सी एस एट और एस फाइव आया था बीस, तो ये कुल मिलाकर के आ गया सिक्सटी मीटर। ये हमारा बच्चों इस तरीके से सवाल हो गया। देखिए हमने क्या किया, इसमें सवाल तो मैंने बताया कि टॉपिक है nth second का, लेकिन देखिए nth second के फॉर्मूले से सबसे पहले इसमें निकाला गया यू और ए, जो कि क्वेश्चन में दे नहीं रखा था, फिर उसका यूज किया गया डिस्टेंस लेवल वाले फॉर्मूले में। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाँ, तो देखिए एक अलग दूसरा क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ। एक बॉडी ट्रेवल कर रही है, बॉडी ट्रेवल कर रही है, वो क्या कितना ट्रेवल करती है, वो सेवेंथ सेकंड में सेवेंथ सेकंड में हमारा ट्वेंटी मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करती है और नाइन्थ सेकंड में सेकंड में हमारा डिस्टेंस ट्रेवल करती है ट्वेंटी फोर मीटर का, ट्वेंटी फोर मीटर का। तो क्वेश्चन इसमें पूछा है कि पंद्रहवें सेकंड में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। देखिए क्वेश्चन बहुत इजी है, है ना, बहुत इजी है। मेरे को पहले यही करवाना चाहिए था, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। हम्म बहुत इजी है। यहाँ पे देखिए u और a दे नहीं रखा, हमने इसको एज्यूम कर लिया, ठीक है। और फिर यहाँ पे लिखा वही formula S seven u, u हमने एज्यूम किया है, प्लस a, ए भी हमको नहीं पता है, बस टू इंटू पहला है सेवन सेकंड, तो सेवन माइनस वन हमने यहाँ पे लिख दिया इस तरीके से। तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, ट्वेंटी, इसको यहाँ ट्वेंटी लिखा, u plus a divided by two और ये आ गया हमारा थर्टीन कैलकुलेट होकर के। इसको जब हम इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा चालीस बराबर टू you plus तेरह ए। ये हमारा आया यहाँ पे पहला इक्वेशन, ठीक। दूसरा फिर अब हम सेकंड वाली कंडीशन में लगाएंगे तो इसको लिखेंगे S nine is equal to u plus a by two into two into nine minus one, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एस नाइन में कितना हो रहा है, ये ट्वेंटी फोर मीटर है और ये आ गया, अगर हाँ ट्वेंटी फोर मीटर है, और ये हमारा आ रहा है u plus a by two into seventeen, ये आया, ठीक है। अब हाँ अब देखिए क्या होगा, इसको हम सॉल्व सॉल्व करते हैं तो ये हमारा forty eight is equal to two u plus seventeen a, ये हमारा आ गया क्वेश्चन नंबर टू। अब इन दोनों इक्वेशन की सहायता से हम क्या करेंगे, हम u और a निकालेंगे। तो हम फिर वैसे करते हैं, तो सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन हम घटा दे रहे हैं यहाँ पे। तो सेकंड इक्वेशन हमारी क्या है, वो है two u plus seventeen a is equal to forty eight, और फर्स्ट इक्वेशन हमारी थी two u plus thirteen a is equal to forty, ठीक है। आप देख लीजिए फर्स्ट इक्वेशन ये है, सेकंड ये है, उसमें से मैं घटा रहा हूं आराम से, ठीक। ये माइनस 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 ये गया कट, और ये आ गया four a is equal to eight, यानी कि a is equal to two metre per second square. अब इस a की वैल्यू हम क्या करते हैं, रख देते हैं पहले इक्वेशन में। तो पहला इक्वेशन हमारा था two u plus thirteen a is equal to forty, ठीक। Two u plus thirteen a equal to forty, u की a की वैल्यू आई है, तो two u plus thirteen into two is equal to forty, two u is equal to हमारा आ रहा है fourteen, twenty six twenty six subtract करेंगे, हाँ फोर्टीन आएगा, ठीक है, ठीक। अब उसके बाद आ रहा है u equal to हमारा आ गया सेवन मीटर पर सेकेंड। तो इस दोनों वैल्यू को हम यहाँ रख देते हैं, ये आया सेवन मीटर पर सेकेंड और ये आया हमारा two metre per second square. जहां कहीं भी रखेंगे यूनिट जरूर लिखेंगे, क्योंकि यही हमारा बाद में सवालों को गड़बड़ कर देता है, जहां पे हल्के में लिया। मेरा यूनिट पे बहुत ज्यादा जोर रहता है।
ये बिल्कुल हलवा क्वेश्चन था, बिल्कुल हलवा क्वेश्चन था। अब देखिए क्या करना, हमको पंद्रह सेकंड में चली गई दूरी निकालनी है, तो यही फार्मूला फिर लगा देंगे, S fifteen is equal to U plus A by two two into fifteen minus one. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आ गया ये हमारा u हमारा कितना है सेवन प्लस a हमारा कितना है two by two, two into thirty यानी ट्वेंटी नाइन हो जाएगा ये, इस तरीके से आ गया, कट गया और ये गया कट, तो सेवन प्लस ट्वेंटी नाइन यानी कि ये हमारा आ रहा है थर्टी वन, नहीं सॉरी थर्टी वन नहीं थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स मीटर की दूरी ये पंद्रह पंद्रहवें सेकंड में ट्रेवल करेगा। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन खत्म हो गया। ठीक है, तो देखिए एक सवाल वैसे ही जैसे मैंने अभी तक दो और करवाए उसी टाइप का है, इसके बाद क्वेश्चन का नेचर मैं बदल दूंगा। तो देखिए क्या है सवाल में, सवाल ये है कि एक बॉडी ट्रेवल करती है दूसरे सेकंड में ट्वेल्व मीटर ट्रेवल करती है और चौथे सेकंड में वो ट्रेवल करती है ट्वेंटी मीटर। तो क्वेश्चन ये है कि क्वेश्चन ये है कि जब वो पांच सेकंड की जर्नी कंप्लीट कर लेगी उसके बाद चार सेकंड में वो कितना ट्रेवल करेगी, ये क्वेश्चन है। ठीक है, यानी कि ये तो आपको बात समझ में आ गई। इधर ये कह रहे हैं कि पांच सेकंड तक की जर्नी उसने कंप्लीट कर ली, यानी कि एस फाइव हो गया। ठीक है, उसके बाद चार सेकंड और ये लगातार चलेगी तो एस नाइन यानी कि नौ सेकंड में टोटल, यानी कि पांच सेकंड से लेकर के नौ सेकंड के बीच में वो कितनी जर्नी डिस्टेंस तय करेगी, ये निकालना है। तो जाहिर सी बात है कि ये वैसे ही होगा, सेम क्वेश्चन है, मैं प्रैक्टिस के लिए एक बार और करवा दे रहा हूं। तो देखिए कैसे होगा। देखिए इसमें सबसे पहले है कि हमको nth second की डिस्टेंस दे रखी है, तो हम यहाँ फार्मूला वही लगाएंगे। तो सेकंड दूसरे सेकंड की है, तो यहाँ पे हमने लिया S two equal to U plus A by two into two N है हमारा सेकंड वन माइनस वन। अब देखिए यहाँ पे भी क्या है हमारा एस आया है हमारा ट्वेल्व दे रखा है, यू हमने इस तरीके से लिखा प्लस ए बाई टू और ये आ रहा है थ्री। ठीक, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ रहा है ट्वेंटी फोर बराबर two U plus three A. ये हमारा क्वेश्चन नंबर हो गया वन, इक्वेशन नंबर वन हो गया। अब दूसरे कंडीशन में लगा रहे हैं, इसको हम निकाल रहे हैं एस फोर। एस फोर ये हो गया, ये हमारा एस फोर होगा u plus A by two और two into four minus one, ये आ गया हमारा इस तरीके से। तो ये हमारा है twenty metre plus u plus A into seven, seven by two ये आ रहा है। ठीक, तो अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो यार हमारा forty equal to two U plus seven A और ये आ गया हमारा दूसरा इक्वेशन। अब u और a की वैल्यू निकालने के लिए फिर वही काम करेंगे, हम सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं। तो सेकंड इक्वेशन हमारी क्या है, forty is equal to two u plus seven a, और यहाँ पे ये आ रहा है twenty four is equal to two u plus three a, minus minus minus, तो ये हमारा आ गया सोलह और ये कट गया हमारा इस तरीके से, और ये आ रहा है हमारा फोर ए, तो ए is equal to हमारा आ गया four metre per second square. ठीक, इस ए को हम यहाँ नोट कर देते हैं, a is equal to four metre per second square. दूसरा हमें निकालना है u, तो किसी भी एक क्वेश्चन में रख देते हैं, पहले क्वेश्चन में रख देते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, twenty four is equal to two u plus three a, ये है, तो two u plus three into four ये आ रहा है ट्वेंटी फोर, तो two u is equal to हमारा आ जा रहा है ट्वेल्व, यानी कि u is equal to आ गया हमारा सिक्स मीटर पर सेकेंड। हम यहाँ पे इसको लिख दे रहे हैं u is equal to six metre per second, unit जरूर लिखेंगे, ये ध्यान रखिएगा। ठीक, अब देखिए हमको ये एक हमारा पहला पार्ट कंप्लीट हुआ, nth second में चली गई दूरी का फॉर्मूला यूज करके u और a हमने यहाँ पे निकाल लिया। अब यहां से nth second का फॉर्मूला नहीं लगेगा, ठीक है, nth second का फॉर्मूला नहीं लगेगा। अब हमारा जो motion of equation, equation of motion की जो सेकंड सेकंड फार्मूला है वो लगेगा। अब देखिए क्या है कि क्वेश्चन में लिखा है कि चार सेकंड बाद पांचवा सेकंड कंप्लीट करने के बाद चार सेकंड में वो कितना डिस्टेंस तय करेगी। तो पांचवा सेकंड कंप्लीट करने के बाद की हम जो उसका डिस्टेंस निकाल लेते हैं, प्लस उसके बाद चार सेकंड का निकाल लेते हैं, तो नौ सेकंड तक हमें निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, नौवें सेकंड का निकालते हैं। तो उसमें फार्मूला देखिए बच्चों ये वाला लगेगा, s बराबर ut plus half a t square. ठीक है, तो हमारा नब्बे सेकंड में चली गई दूरी कितनी हो रही, नौ सेकंड तक चली गई दूरी, नब्बे सेकंड में नहीं, नौ सेकंड तक चली गई दूरी हमारी कितनी हो रही है, u हमारा आया है सिक्स और टाइम हमारा नौ plus one by two, a आया है हमारा फोर और टाइम है हमारा नौ इंटू नौ, इसको हमने काटा तो आया दो, नौ छक्का चौवन और प्लस इक्यासी और इक्यासी और एक सौ बासठ, तो कुल मिलाकर के ये हमारा आ गया दो सौ सोलह। ठीक है, हाँ दो सौ सोलह मीटर ये आया, नौ सेकंड तक चली गई दूरी एस नाइन। अब देखिए हम पांचवें पांच सेकंड तक चली गई दूरी निकाल देते हैं, तो पांच सेकंड की दूरी के लिए भी यही इस फार्मूला लगाएंगे। ठीक है, ए टी स्क्वायर, तो u हमारा जो है वो है सिक्स और टाइम है हमारा पांच plus one by two into a है चार इंटू पांच इंटू पांच, ये गया कट इस तरीके से, तो ये आया तीस और प्लस पचम पचास, ये आ रहा है, ठीक है पचास ही आ गया यहाँ पे, पच्चीस दुना पचास, तो ये हमारा आ गया अस्सी मीटर।
तो एस फाइव। अब देखिए पांच सेकंड कंप्लीट होने के बाद चार सेकंड में कितना दूरी तय करेगा, यानी कि यहां से यहां तक की दूरी कितनी तय होगी। तो उसको करने के लिए क्या करेंगे, ये पूरी दूरी निकाल लेंगे यहां से और उसमें से इतनी दूरी घटा देंगे, यानी कि S nine minus S five. तो एस नाइन हमारा कितना आया है, दो सौ सोलह आया है, ठीक है, दो सौ सोलह, और एस फाइव कितना आया है, वो आया अस्सी। तो हमारा इसको जब घटा रहे हैं हम तो दो सौ में से जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ बीस बचता, यह आ गया एक सौ छत्तीस मीटर। इसका ये इसका आंसर हो गया। इसका आंसर यह रहा है कि चार सेकंड में जब पांचवा सेकंड कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद चार सेकंड में यही पार्टिकल, यही बॉडी जो एक सौ छत्तीस मीटर की दूरी तय करेगा। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। हाँ बच्चों, तो देखिए एक क्वेश्चन और मैं नया लेके आया हूं आपके लिए। इसमें लिखा हुआ कि एक बॉडी जो है चल रही है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से, उसकी कुछ इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, its velocity after five second is twenty five metre. पांचवें सेकंड के बाद उसकी velocity twenty five metre per second square है और आठवें से, आठ सेकंड के बाद उसकी वेलोसिटी है हमारी thirty four metre per second square. तो हमें डिस्टेंस निकालनी है कि वो बारहवें सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे हमको u और v, u और a नहीं दे रखा, इसको हम ऐसे नोट कर लेंगे u और a। तो देखिए इसमें दे क्या रखा है यहाँ पे सबसे पहले कि v बराबर u plus A T, ये फार्मूला लगेगा। वो उनका कहना है कि पांच सेकंड में उसकी वेलोसिटी इतनी हो जाती है, तो पांच सेकंड बाद वेलोसिटी हमारी कितनी हो जाती है, ट्वेंटी फाइव। देखिए सवाल में लिखा हुआ है। इनिशियल वेलोसिटी u है, a है और टाइम है यहाँ पे पांच, तो ये हमारा हो गया five a plus u is equal to twenty five. ये हमारा पहला जो है फार्मूला, पहला जो हमारा बना है इक्वेशन, ठीक है। फिर ये कह रहे हैं कि आठ सेकंड के बाद उसकी velocity thirty four metre per second हो जाती है, तो फिर हम ये वाला फार्मूला लगा करके फिर से एक बार निकाल लेंगे, u plus A T. आठ सेकंड बाद कितनी हो गई, थर्टी फोर मीटर। U हमारा कितना है, u u है, एट है और एट टाइम एट है और ये हो गया a, यानी कि u plus five a is equal to thirty four. ये हमारा सेकंड इक्वेशन बन गया। अब हमें इस इक्वेशन से क्या करना है, u और a की वैल्यू निकाल लेनी है। तो क्या करेंगे हम, सेकंड में से पहला वाला सब्सट्रैक्ट कर देंगे फिर, ठीक है, सेकंड में से पहला वाला सब्सट्रैक्ट कर देंगे। तो अब हमारा देखिए क्या आ रहा है, सब्सट्रैक्टिंग वन फ्रॉम सेकंड, तो ये रहा है सेकंड वाला eight a plus u is equal to thirty four और यह है five a plus u is equal to हमारा आ रहा है ट्वेंटी फाइव।
twenty five. इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे, माइनस माइनस माइनस, ये आ गया थ्री ए, ये गया कट, और ये हमारा आ रहा है नाइन। ठीक है, तो ए is equal to आ गया हमारा three metre per second square. ये आ गए हमारा ए की वैल्यू, तो ये आ गई three metre per second square. अब यहां से हम इसमें वैल्यू रख देते हैं और हमारी वैल्यू आ जाएगी u की। तो पहले इक्वेशन में हम रख रहे हैं तो u plus five a is equal to twenty five, ठीक है, ट्वेंटी फाइव। तो u हमारा ये है प्लस फाइव इंटू थ्री बराबर ट्वेंटी फाइव, यानी कि u equal to twenty five minus fifteen, यानी कि ये आ गया हमारा दस metre per second. U equal to इस तरीके से आ गया, तो ये हमारी वैल्यू आ गई दस मीटर पर सेकेंड। अब ये हमारे u और a की वैल्यू आ गई। अब देखिए हमको क्या करना है, हमको निकालना है distance travelled by the object in twelve second. Twelfth second में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा ये निकालना है। तो अब इसमें हम लगाएंगे nth second में वो चली गई दूरी वाला फार्मूला। ठीक है बच्चों, तो वो वाला फार्मूला अब हम जल्दी जल्दी लगा देते हैं और इसका आंसर निकाल के फिर अगला सवाल करते हैं। ठीक, तो देखिए हमारा जो है अगला जो फार्मूला लगेगा वो लगेगा N S N equal to U plus A by two और टू एन माइनस वन। ये हमने फार्मूला लगाया, तो u हमारा कितना आया है, आया है दस मीटर। a हमारा कितना आया है, आया है हमारा तीन, तो तीन बटे दो, ठीक है। और यहाँ पे टू इंटू एन हमारा कितना है, ट्वेल्व माइनस वन, तो कुल मिला के ये हो गया दस प्लस तीन बटे दो, और ये आ रहा है बारह दूनी चौबीस इंटू तेईस, और ये आ गया दस into one point five into twenty three, ये आ गया। तो इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह दूनी तीस और चौंतीस, ये आ रहा है thirty four point five, ten plus thirty four, तो ये हमारा forty four forty four point five metre S twelve. Twelve second में वो forty four point five metre की डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। ठीक है बच्चों, अब देखिए अगला क्वेश्चन है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, इस टाइप का नहीं है। चलिए, ये I I T zero zero four में आया हुआ क्वेश्चन है और बड़ा इजी क्वेश्चन है। और देखिए क्या है इसमें, ये स्मॉल, इसमें ये दिया हुआ है कि एक small block, a small block slides without friction on an inclined plane starting from rest. Rest से चल के एक जो है फ्रिक्शन फ्रिक्शनलेस इंक्लाइंड प्लेन पे एक बॉडी स्लाइड कर रही है। और let the S N be the distance travel by it from t is equal to n minus one to t is equal to n, then find out S N divided by n plus one. इनका कहने का मतलब है कि nth second में जो ये डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है वो ट्रेवल कर रहा है S N. तो S N divided by S N plus one का रेशियो क्या होगा, ठीक है, यानी कि हमको nth second में चली गई डिस्टेंस और एन प्लस वन में सेकंड में चली गई डिस्टेंस का रेशियो निकालना है, ठीक है। जाहिर सी बात है कि आप लोग इंक्लाइन प्लेन और तमाम पढ़ते हैं तो उस पर जी वो जी लगता है, जी के कारण वो नीचे आता है और वहां पे जो है उसका जी कॉस थीटा वगैरह आता है। मैं उसको यहाँ पे नहीं ले रहा हूं, मैं इसको सिंपली मान लेता हूं कि ए ए मान लेता हूं, मैं इस चीज में नहीं जा रहा हूं। तो यहाँ पे एस एन में चली गई, nth second में चली गई डिस्टेंस हम ऐसे निकाल लेते हैं, S N equal to U plus A by two two N minus one. देखिए आ रहा है सिंपल सा, ठीक है। यहाँ पे u हमारा कितना है, u हमारा है जीरो, a को मैं a मान लेता हूँ टू बाई टू, और nth second में चली गई दूरी है तो ये आ गया इस तरीके से वन, यानी कि हमारा एस एन जो आ गया वो एस एन आ गया two N minus one divided by two into A, ये आ गया। अब नेक्स्ट है हमारा एस एन प्लस वन, यानी कि एन प्लस वन सेकेंड में चली गई डिस्टेंस। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, S N plus one is equal to U plus A divided by two two. अब देखिए एन की जगह क्या रखेंगे, एन की जगह रखेंगे हम एन प्लस वन, तो यहाँ पे हमने लिख दिया एन प्लस वन, इसको छोटा सा ब्रैकेट लगाया माइनस वन, और यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा ब्रैकेट लगा के डिफ्रेंशिएट कर दिया। मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए यहाँ पे क्या चीज आएगा, S N plus one is equal to U plus A by two, और ये आ रहा है two N plus two minus one, ये आ गया, ठीक है। U plus A by two two N plus one, ये आ गया यहाँ पे सॉल्व होके, और u है हमारा जीरो, ठीक है। मैं यहाँ पे जीरो ही लिख दूं, मैंने गलत कर दी, गलती कर दी, क्षमा चाहूंगा आप सभी लोगों से, ठीक है। यहाँ पे है जीरो, रेस्ट से चल रहा है ना, पार्टिकल रेस्ट से चल रहा है, तो एस एन प्लस वन हमारा क्या आएगा, एस एन प्लस वन जो हमारा आ रहा है वो आ रहा है two N plus one divided by two into A. ये देखिए आया हमारी इसकी वैल्यू। अब हमको निकालना क्या है, हमको जो चीज निकालनी है वो निकालनी है, रेशियो निकालना है S N divided by S N plus one का, ठीक है। तो देखिए एस एन क्या है हमारा, एस एन है ये two N minus one divided by two into A, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आया है एस एन, यहाँ देखिए मैं थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ उसको, ये देखिए एस एन आया है ये, और एस एन प्लस वन आया है ये वाला, ठीक है। तो अब हम इसको लिखेंगे यहाँ पे इस तरीके से। तो एस एन प्लस वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी इस तरीके से two n plus one divided by two और इनकी वैल्यू आ जाएगी ए, ए से ए कट गया, टू से टू कट गया, तो इसका जो रेशियो आ रहा है वो आ रहा है two n minus one divided by two n plus one. ये हमारा रेशियो आ गया और आंसर इसमें से हम मैच करेंगे तो हमारा सी वाला आंसर आ रहा है। इसको हम कर देंगे टिक और नंबर ले लेंगे पूरे। देखिए कितने इजी कंसेप्ट पे I T I में क्वेश्चन आया था इसको, ठीक है। हाँ बच्चों, तो देखिए एक क्वेश्चन और लेके मैं आया हूं और इस क्वेश्चन को कराने से पहले आपको एक टिप देना चाहता हूं, उसको नोट कर लीजिएगा कि क्वेश्चन को देख के और उसके ऑप्शंस को देख करके आपको डरने की जरूरत नहीं है। कभी कभी ऑप्शन और क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जिसको देखकर डर लगता है, खासतौर से ऑप्शंस को देख करके, लेकिन क्वेश्चन में दम नहीं होता है, हम उसके ऑप्शंस को ही देख करके डर जाते हैं और करते नहीं है। तो ऐसा मत करिएगा, क्वेश्चन को एक बार पढ़ के ट्राई जरूर करिएगा, फिर आपकी आदत पड़ जाएगी। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि एक बॉडी चल रही है, रेस्ट से चली और यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से चल रही है, ठीक है। तो उसको जो डिस्टेंस कवर होता है nth second में वो, और जो एन सेकंड में टोटल डिस्टेंस वो बॉडी चलती है उसका रेशियो क्या होगा। उसके ऑप्शंस हमें दे रखे हैं, ऐसे कुछ अजीब से लग रहे हैं देखने में कि कैसे लगेंगे। तो हमको करना क्या होता है ऐसे क्वेश्चन में, जो कहा गया चुपचाप वो करिए, आंसर अपने आप आएगा, उसको देखने से वो वैसा नहीं आएगा। तो इसमें इन्होंने कहा है, दो चीज कही है कि एक तो एस एन यानी कि U U plus A by two और टू एन माइनस वन इसमें, और दूसरा जो है एस एन, ये कौन सा है जो हम डिस्टेंस निकालते हैं travelled U T plus half A T square से, इसके बीच का रेशियो क्या होगा ये पूछा है, ठीक है। बहुत इजी है, मैं साफ साफ करता चलता हूं। तो देखिए बॉडी चल रही है रेस्ट से, ठीक है, सवाल में ऊपर लिखा हुआ आप देख लीजिए, बॉडी चल रही है रेस्ट से, यानी कि यू हमारा कितना हुआ, यू हुआ हमारा जीरो। तो हम यहाँ पे सबसे पहले लिख देंगे S N is equal to, अब दोनों एक ही जैसा लग रहा है, इसको क्या करें कि अलग अलग हो जाए, तो इसको हम कर देते हैं छोटा एस, ठीक है, और ये छोटा एस हो गया, वो बड़ा एस हो गया, small S and capital S, ऐसा कर देते हैं। तो ये nth second में चली गई डिस्टेंस है, तो यहाँ पे लिख दिया zero plus A by two और टू एन माइनस वन। देखिए कुछ नहीं है इसमें, हमने निकाल दिया, यानी कि ये हो गया nth second में चली गई डिस्टेंस हमारी आ रही है, सिंपली आ रही है, वो आ रही है two n minus one divided by two into A, ठीक। अब हो गया total distance covered in n seconds, वो निकालनी है, तो वो यहां से निकल रही है, देखिए क्या हुआ एस एन, और देखिए ये है जीरो, तो जीरो इंटू टी कितना है, टी हमारा एन दे रखा है, टोटल एन सेकंड। देखिए nth second और टोटल एन सेकंड का डिफरेंट आप डिफरेंस आप समझ रहे होंगे। जैसे दूसरे सेकंड में चली गई दूरी कितनी हुई और दो सेकंड में दूरी चली गई टोटल कितनी हुई, ये डिफरेंस है दोनों में, ठीक है। तो ये यहाँ पे इस तरीके से आ गया, तो ये आ गया one by two into A into n square, ये आ गया। तो देखिए S N capital S N कितना आएगा हमारा, ये आएगा A n square divided by two ये आया, ठीक है। अब देखिए हमें इसका रेशियो फाइंड आउट करना है। रेशियो क्या आएगा, S n divided by S n equal to कितना आ रहा है, देखिए यहां लिखेंगे two n minus one divided by two into a, और ये कितना आया है a divided by two into n square, ये आ रहा है इस तरीके से। तो देखिए टू से टू कट गया और ए से ए कट गया, बचा क्या, अब बचा क्या है ना, बचा क्या two n minus one divided by n square, ये हमारे पास बचा। अब इसको हम थोड़ा सा कैलकुलेट कैलकुलेट कर देते हैं, आ जाएगा आंसर। तो देखिए आ गया two n divided by n square minus one by n square, तो ठीक है ये आ गया टू डिवाइडेड बाई एन, ये कट जाएगा इससे, तो टू डिवाइडेड बाई एन आ गया, minus one by n square आ गया, ठीक है। अब देखिए आंसर इसमें से मैच करेंगे तो पहला वाला ही शायद मैच कर रहा है, फर्स्ट है, सेकंड, ये दो दो ऑप्शन मिल रहे हैं एक ही जैसे, मैंने लगता है ऑप्शन गलत लिख दिया आपके हैं। अच्छा ये प्लस है यहाँ पे, ये प्लस है यहाँ पे, ठीक है, नहीं नहीं प्लस नहीं, ठीक है सही है, सही माइनस ही है। तो देखिए हम यहाँ पे क्या ऑप्शन मैच करते हैं, देखिए two by n minus one by n square, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, यही वाला पहला वाला ऑप्शन मिल रहा है, बाकी ऑप्शन नहीं मिल रहा। आप देखिए कैसे ऑप्शन थे और कैसा सोच रहे थे, देखिए कितना इजी क्वेश्चन था। तो इसी तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बस। हाँ तो बच्चों देखिए मैं आपके लिए एक और क्वेश्चन लेके आया हूं इस वीडियो का, और ये आज का मेरा nth second का आखिरी क्वेश्चन है, और इसके बाद ये वीडियो खत्म हो जाएगा। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो जो आपको मिलेगा वो मोशन अंडर ग्रेविटी के कंसेप्ट और सवालों का मिलेगा। तो ये आखिरी क्वेश्चन देखिए क्या है। देखिए a body falling from the rest describe S one, S two and S three distance in the first, second and third first second and third second of its fall, then the ratio of S one is to S two is to S three is क्या होगा। इनका कहने का मतलब है कि एक बॉडी गिर रही है ऊपर से, पहले सेकंड तक उसने कुछ चली डिस्टेंस, फिर दूसरे सेकंड तक चली, फिर तीसरे सेकंड तक कुछ डिस्टेंस उसने चली। तो उनका कहने का मतलब है कि कितना दूरी होगी। जैसे कि हम आपको साफ साफ बताएं तो सपोज करिए कि एक बॉडी है, यहां से गिर रही है ऐसे, यहां से है u equal to इसका जीरो है, ठीक है। यहां से गिर के एक सेकंड में उसने डिस्टेंस ट्रेवल करी एस वन, फिर यहां तक आई, फिर दूसरे सेकंड में उसने डिस्टेंस ट्रेवल करी एस टू, फिर यहां से यहां तक आई, यहां से यहां तक आई, तो तीसरे सेकंड में उसने डिस्टेंस ट्रेवल करी एस थ्री। ये इसमें यहाँ पे दे रखा है। तो इनका कहने का मतलब है कि एस वन से एस टू और एस थ्री का रेशियो क्या होगा ये निकालना है। तो कुल मिलाकर के इसमें फार्मूला वही लगेगा। देखिए पहला एस वन क्या है, पहले सेकंड में चली गई दूरी, एस टू क्या है, दूसरे सेकंड में चली गई दूरी, और एस थ्री क्या है, तीसरे सेकंड में चली गई दूरी। यानी कि हम S N nth second का फार्मूला तीन बार लगाएंगे और उससे देखते हैं क्या आता है। तो हम पहले निकालते हैं एस वन। एस वन हमारा क्या है, u plus a by two two into one minus one.
या u है जीरो, a हमारा हो गया g है, चलिए हम इसको g लिख लेते हैं, g by two, और ये आ गया यहाँ पे हमारा वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है g by two. अब एस टू क्या आएगा, सिमिलर रखेंगे तो zero plus g by two और two into two minus one, तो इस हिसाब से ये इसको कैलकुलेट करेंगे तो थ्री जी बाई टू आ रहा है। और फिर एस थ्री हम निकालेंगे तो देखिए zero plus g by two into two into three minus one, और ये आ गया हमारा फाइव जी बाई टू। देखिए रेशियो आ गया, इनकी वैल्यू आ गई S one S two S three की। अब क्या करेंगे, इसका रेशियो निकालेंगे तो रेशियो कितना आ रहा है हमारा, S one ratio S two ratio S three, ये कितना आ रहा है g by two ratio three g by two और ratio five g by two. इसको जब फाइनल कैलकुलेट कर देंगे तो आएगा one is to three is to five. Answer हमारा देखिए इसमें से कौन सा मिल रहा है, इसमें हमारा आंसर मिल रहा है सेकंड वाला। तो देखिए कितने इजी क्वेश्चन होते हैं, लेकिन चूंकि हम इस फॉर्मूले को हल्के में लेकर के इसके सवाल कम लगाते हैं तो हो सकता है कि प्रैक्टिस कम होने की वजह से हमारे सवाल हमसे गलत हो जाए। तो बच्चों आज का वीडियो मैं यहीं पे रोकता हूं और अपनी बेटी को इससे बुलाता हूं और उससे इजाजत लेकर वीडियो समाप्त करता हूं। अगला वीडियो आप देखिएगा जो कि होगा मोशन अंडर ग्रेविटी का, उसका कंसेप्ट बताऊंगा, उसके सवाल अच्छे अच्छे करवाऊंगा, देख लीजिएगा। और इसके अलावा एक वीडियो में केवल न्यूमेरिकल्स के बनाऊंगा, वो जैसे आपको किसी भी टॉपिक के न्यूमेरिकल्स चाहिए हो तो आप उसको डाल दीजिएगा मेरे पिताश्री की पाठशाला में कि numericals of this topic, topic का नाम लीजिए न्यूमेरिकल्स ऑफ और टॉपिक का नाम लिख दीजिएगा, चाहे विस्कोसिटी हो, चाहे सरफेस टेंशन हो, चाहे इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे वेव्स हो, कोई भी टॉपिक हो आप डाल दीजिएगा, वो मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो आइए वंशिका जी, हमको इजाजत दीजिए, हम वीडियो आज खत्म करें और अगले वीडियो की तैयारी करें।
हेलो, आज मेरे पापा ने आपको nth second के में चली गई दूरियों के बारे में के न्यूमेरिकल्स करवाए, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल मेरे पिताश्री की पाठशाला। Okay bye.
Thank you बेटा।